एक बार एक गुरु और शिष्य अपनी कोठी में बैठे थे और शिष्य बहुत जिज्ञासु था, हर चीज को जानने की उसको बहुत जिज्ञासा थी। तो वो अपने गुरु से एक सवाल करता है कि गुरुजी, सफलता का राज क्या है, सफलता कैसे मिलती है, राज क्या है इसका? तो गुरुजी जवाब में कहते हैं कि बेटा ऐसा करो, कल सुबह ठीक 8 बजे तुम वो नदी के किनारे आ जाना। और जैसे ही जो तय किया था टाइम, उस टाइम पे गुरु और शिष्य दोनों नदी के किनारे आते हैं और नदी के किनारे चलते हैं। धीरे धीरे गुरुजी अपने शिष्य को लेके नदी के अंदर चले जाते हैं और थोड़ा डीप में जाते हैं, डीप में जाते हैं, डीप में जाते हैं और नदी के बीचों बीच आ जाते हैं, जहाँ पे पानी इतना होता है, गले तक पानी आ जाता है शिष्य के और गुरु के दोनों के। और गुरु अचानक उस शिष्य का सिर दबा के उस शिष्य को पानी के अंदर डुबोता है। वो जोर लगा रहे हैं गुरु, और शिष्य कोशिश कर रहा है कि मैं बाहर आऊं, बहुत कोशिश कर रहा है कि मैं बाहर आऊं, मगर गुरु का दबाव बहुत ज्यादा था। शिष्य बाहर आने की कोशिश कर रहा था, मगर गुरु उस शिष्य को बाहर आने नहीं दे रहे थे। 5 सेकेंड हुए, 10 सेकेंड हुए, 15 सेकेंड हुए, 20 सेकेंड हुए, 25 सेकेंड, 30 सेकेंड तक शिष्य बाहर नहीं आ सका। मगर अंत में वो गुरु शिष्य रह नहीं पाया, उसे सांस लेने की बहुत जरूरत थी और वो तिलमिला रहा था और पूरे हाथ से जोर लगा के शिष्य गुरु का हाथ भी साइड में करके वो शिष्य पानी से बाहर आता है और सबसे पहले एक गहरी सांस लेता है और फिर अपने गुरुजी को कहता है कि गुरुजी आप ये क्या कर रहे हो? मैंने तो आपको सीधा साधा सवाल पूछा था कि सफलता का राज क्या है, सफलता मिलती कैसे है, आप तो मुझे पानी में डुबो रहे हो। तो गुरुजी उसको एक सवाल करते हैं कि जब मैं पानी में तुम्हें डुबो रहा था, जब तुम पानी के अंदर थे, तो सबसे ज्यादा तुम्हें किस चीज की जरूरत थी? तो शिष्य कहता है कि सबसे ज्यादा मुझे हवा की जरूरत थी, अगर 1 या 2 सेकेंड और हो जाते ना तो मैं मर जाता था। तो गुरु स्माइल करते हुए उस शिष्य को कहते हैं कि बस यही सफलता का राज है, सफलता ऐसे ही मिलती है। वो तीव्र इच्छा, जब तुम पानी में थे तब तुम्हारी तीव्र इच्छा थी, तुम्हारी burning desire थी कि तुम्हें हवा मिले, हवा के बिना तुम रह नहीं पाते थे। वो तीव्र इच्छा इतनी तीव्र थी कि तुमने मेरा हाथ को धकेल दिया और तुम पूरा अपना जोर लगा के तुम पानी से बाहर आए। वो तीव्र इच्छा, burning desire, वही तुम्हें सफलता दिला सकती है। और सफलता का राज इसमें ही छिपा है कि किसी भी चीज को पाने की तुम्हारी burning desire कितनी है।
तुम किस हद तक जा सकते हो उसे पाने के लिए। वो burning desire जितनी ज्यादा होगी ना, उतना ही जल्दी तुम्हें सफलता मिलेगी और उतनी ही जल्दी तुम्हारे कोई भी गोल सफल होंगे, तुम्हारे गोल कोई भी अचीव होंगे। जिस तरह से my dear friend, आपने देखा होगा कि एक टाइम पे पीसीओ का डिब्बा हुआ करता था, जिसमें हमको कहीं पे लोकल कॉल लगाना हो ना तो 1 रुपया डालते थे, यानी कि 100 पैसा डालते थे, तब जाके वो कॉल लगता था। क्या 50 पैसे से कॉल लगता था? नहीं। 99 पैसे से कॉल लगता था? नहीं। पूरे 100 पैसे डालते थे तब जाके कॉल लगता था, उसके बिना कॉल नहीं लगता। उसी तरह burning desire my dear जितनी आपकी ज्यादा होगी ना, उतनी आपको बड़ी सफलता मिल सकती है। और जितनी बड़ी सफलता आपको चाहिए ना, उतनी burning desire आपके अंदर होनी चाहिए। विदाउट burning desire आप लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर पाओगे। जिस तरह से ओम शांति ओम मूवी में एक बहुत ही बढ़िया डायलॉग है जिसमें शाहरुख खान कहते हैं कि किसी चीज को अगर पूरी शिद्दत से चाहो ना, तो पूरी कायनात तुम्हें उससे मिलाने में लग जाती है। यानी कि burning desire, शिद्दत मीन्स burning desire आपकी होनी चाहिए। जिस तरह ज्यादा आग होगी ना तो ज्यादा गर्मी होगी, आग अगर कम होगी ना तो गर्मी उतनी नहीं होगी। यानी किसी भी चीज को चाहने के लिए burning desire होनी चाहिए। और अगर burning desire है ना तो रास्ते में बहुत सारी तकलीफें भी आएगी ना, तो वो तकलीफें आपको तकलीफें नहीं लगेगी, आपको मजा आएगा, क्योंकि आपकी burning desire, उस चीज को पाने की इच्छा बहुत मजबूत है और आप दिल से उस चीज को पाना चाहते हो। सो my dear friend, आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। और आपकी burning desire क्या है, आप किस चीज को शिद्दत से चाहते हो और उसे पाना चाहते हो, कमेंट में जरूर बताइएगा। और अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.